हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं अपने YouTube channel study with Deepa Saini में। गाइस, आज की क्लास में मैं आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चन करवाऊंगी और ये जो 25 क्वेश्चंस है ये आपके अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं जो कई बार रिपीट भी होते हैं और स्टूडेंट जिनमें थोड़ी बहुत गड़बड़ कर देते हैं। ठीक है, तो आज हम 25 क्वेश्चंस करेंगे फुल डिटेल। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। इसमें क्वेश्चन नंबर वन है नाग टिब्बा, नागटिब्बा और महाभारत पर्वतमालाएं किसमें शामिल है? ये नागटिब्बा और महाभारत एक्चुअली ये पार्ट ऑफ हिमालय है, हिमालय का पार्ट है। हिमालय की जो अलग-अलग श्रृंखलाएं हैं ना, उच्च हिमालय, मध्य हिमालय, ठीक है, बृहत हिमालय जिसे उच्च हिमालय भी कहते हैं, मध्य हिमालय या लघु हिमालय, ठीक है, शिवालिक हिमालय, तो उसका ही पार्ट है ये नागटिब्बा और महाभारत। अब आपको देखना है ऑप्शन में से ये किसका पार्ट है। तो ऑप्शन में अगर हम बात करें, फर्स्ट ऑप्शन अधो हिमालय, पार हिमालय, उच्च हिमालय, निम्न हिमालय। अब देखो उच्च हिमालय यानी बृहत हिमालय, पार हिमालय यानी हिमालय के पार की कोई पर्वतमालाएं नहीं, अधो हिमालय यानी हिमालय के नीचे की कोई पर्वतमालाएं हैं। देखो, और ये बिल्कुल राइट, नागटिब्बा और महाभारत किसका पार्ट पड़ती हैं? ये मध्य हिमालय और लघु हिमालय का पार्ट है। ठीक है, कुमाऊं हिमालय में इसे I think नाग टिब्बा या हिमाचल में नाग टिब्बा इस तरीके से, और कुमाऊं हिमालय महाभारत कहते हैं उत्तराखंड के अंदर हिमालय के पार्ट को। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा निम्न हिमालय। क्या रहेगा? निम्न Himalaya. Option four is right. Next question आता है क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से किसे ब्राउन पेपर कहा जाता है? ब्राउन पेपर, अब यहाँ पर कुछ फसलें हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सी फसल को ब्राउन पेपर कहा जाता है। जूट, कपास, रबड़, चाय। देखो जूट, जूट जिससे आपके रस्से बनते हैं, बोरियां बनते हैं, ठीक है, जूट जिसका उत्पादन भारत में पश्चिम बंगाल राज्य में सबसे अधिक किया जाता है। कपास, ठीक है, कॉटन, रबड़ भारत में साउथ वाले एरिया में ज़्यादा बोई जाती है, चाय असम में। जूट की अगर हम बात करें तो जूट को कहा जाता है ब्राउन पेपर, जिससे आपकी, जूट के आप ये अब ये जो ब्लेजर वगैरह चल गए हैं वो भी चल गए हैं, उसके अलावा आपके कपड़े भी बनते हैं, मैट भी बनते हैं और रस्सियाँ भी बनती हैं जूट की। तो पश्चिम बंगाल सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है जूट का, तो जूट को कहा जाता है ब्राउन पेपर। ये एग्जाम में पूछा गया था डी ट्रिपल एस बी में, तो ध्यान से करना। नेक्स्ट आता है नदी मार्ग का सोपानी प्रोफाइल क्या है? सोपानी प्रोफाइल, मध्य मार्ग में निर्बाध वक्र, स्रोत से मुहाने तक निर्बाध वक्र, निचले मार्ग में निर्बाध वक्र या ऊपरी मार्ग में निर्बाध वक्र। तो सिंपल सी बात है, देखो जब ये सोपानी प्रोफाइल मीन्स वो प्रोफाइल दिखानी है आपको जिसमें एक नदी के पूरे मार्ग को दिखाया जाता है, यानी जहाँ से नदी निकली वहाँ से लेकर लास्ट में जहाँ पर समुद्र में मिल गई वहाँ तक। ठीक है, तो इसका राइट आंसर रहेगा स्रोत से मुहाने तक। ठीक है, स्रोत से, स्रोत यानी जहाँ से रिवर पैदा हुई और मुहाना यानी समुद्र में मिली, मुहाना उसे मुहाना कहते हैं। तो स्रोत से मुहाने तक निर्बाध जो वक्र होता है, जिस वक्र के द्वारा हम रिवर को प्रेजेंट करते हैं उसे कहते हैं सोपानी प्रोफाइल। तो ऑप्शन बी इज राइट.
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वायुमंडल की सबसे नीचे वाली परत है। वायुमंडल की सबसे नीचे वाली परत है कौन सी? क्षोभ मंडल, बहिर्मंडल, आयन मंडल, समताप मंडल, सब जानते हैं, इजी सा क्वेश्चन है। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे पहली परत। हमारे वायुमंडल को पाँच लेयर्स में डिवाइड किया गया है। पहले नंबर पर आती है क्षोभ मंडल, दूसरे नंबर पर आती है समताप मंडल, तीसरे नंबर पर आती है मध्य मंडल, फोर्थ नंबर पर आती है आयन मंडल और फिफ्थ पर आती है बहिर्मंडल। तो पाँच लेयर्स में डिवाइड किया गया है हमारे वायुमंडल को। क्षोभ मंडल सबसे इंपॉर्टेंट लेयर है मनुष्य के लिए, मौसम संबंधी सारी घटनाएँ भी इसी में होती हैं, जेट प्रवाह भी इसी में ही चलते हैं, ठीक है। और इसकी अलग अलग हाइट है भाई, ध्रुवीय क्षेत्रों में अलग है और भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में अलग है। ये है क्षोभ मंडल। नेक्स्ट आता है बाल्टिक सागर के बंदरगाह व्यापार के लिए सर्दियों में भी क्यों खुले रहते हैं। एक्चुअली ये क्वेश्चन मैं पहले भी करवा चुकी हूँ आपको एक दूसरी वीडियो में। तो जो बाल्टिक सागर है वो आपके यूरोप पर पड़ता है, यूरोप के पश्चिमी तट पर। अब यूरोप इतने ऊँचे अक्षांशों पर स्थित है कि वहाँ पर सारा साल बर्फ पड़नी चाहिए, बट बाल्टिक सागर में जो बंदरगाहें हैं, जो सी पोर्ट है, वो हमेशा ट्रेड के लिए सर्दियों में भी ओपन रहती है। वो क्यों खुली रहती है? वहाँ पर तो बर्फ़ पड़नी चाहिए। तो उसके कारण आपको देखने हैं, तो क्या क्या कारण है। नंबर वन, वो उष्णकटिबंधीय पेटी में बिल्कुल रॉन्ग भाई, वो भूमध्य रेखीय पेटी के आसपास तो है ही नहीं, वो तो आपके कर्क रेखा से भी बिल्कुल 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास है आपका यूरोप कॉन्टिनेंट। नेक्स्ट आता है उत्तरी अटलांटिक प्रवाह गर्म गर्म सागर धारा उस क्षेत्र में बहती है। तीसरा आता है स्थानीय रक्षक इसे गर्म करते हैं, रॉन्ग। स्थानीय रक्षक लोकल ऐसा कुछ भी नहीं होता जो इस पूरे एरिया को गर्म रखे। फोर्थ आता है पश्चिमी विक्षोभ तापमान में काफ़ी वृद्धि कर देते हैं, ये भी बिल्कुल रॉन्ग। तो राइट आंसर रहेगा उत्तरी अटलांटिक प्रवाह। इस उत्तरी अटलांटिक प्रवाह में नॉर्वे तक एक ऐसी गर्म जल धारा आती है भूमध्य रेखा से जो पूरे के पूरे यूरोप में टेम्परेचर भी नॉर्मल बनाए रखती हैं और जो सी पोर्ट्स होती हैं उनका उनको भी सर्दियों में वहाँ का भी जो पानी है वो जम नहीं पाता, जिस वजह से जो आपके शिप्स हैं वो आसानी से अंदर चले जाते हैं पोर्ट पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्न में से सबसे ऊँचा मेघ कौन सा है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है पीजीटी लेवल पर भी। तो पक्षाभ मेघ, सत्री कपासी मेघ, वर्षा सत्री मेघ, कपासी मेघ। तो राइट आंसर रहेगा पक्षाभ मेघ। जो पक्षाभ मेघ हो, पक्षाग पक्षाभ मेघ होते हैं ना, वही हमारे सबसे अधिक ऊंचाई पर होते हैं आकाश में, वायुमंडल में सबसे अधिक ऊंचाई पर यही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है संसार में माइका का सबसे बड़ा उत्पादक है। माइका जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे अभ्रक भी कहा जाता है, इंग्लिश में माइका, हिंदी में अभ्रक। यूएसए, यूके, कनाडा, भारत। तो माइका की सबसे बड़े उत्पादन उत्पादकता की बात करें तो कौन करता है भाई? तो हमारा है इंडिया। वैसे न्यू आंकड़े के अकॉर्डिंग बिल्कुल अलग हो, होगा, अब इंडिया नहीं है, बट काफ़ी सालों तक इंडिया ही रहा था माइके का सबसे बड़ा उत्पादक, तो इसको आप याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बलतोड़ा हिमनद स्थित है। हिमनद यानी ग्लेशियर। अब आपको ग्लेशियर बताना है, ये बलतोड़ा ग्लेशियर कहाँ पर है।
कराकोरम पर्वत श्रेणी में है, पामीर की पठार में है, शिवालिक में है या एल्पस में है। देखो एल्पस ये आपका अफ्रीका में है, ठीक है। Karakoram part of Himalaya, Shivalik part of Himalaya और पामीर की घाट जिसे आपका संसार की छत भी कहते हैं, रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहते हैं पामीर के पठार को। अब यहाँ पर जो कराकोरम पर्वत माला है इसी में ही है आपका बलतोड़ा ग्लेशियर। एक्चुअली है ना, कराकोरम पर्वतमाला में आपके बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, तो उसी में से ही एक है बलतोड़ा ग्लेशियर, ठीक है। इसे बाल, बाल तोरो ग्लेशियर भी कहते हैं, बाल तोरो, इसको आप याद रखोगे, इसे बाल तोरो ग्लेशियर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बेमल युगम को पहचानिए। आपको गलत जो जोड़ा है उसको चूज करना है, कौन सा जो, जोड़ा गलत है। चाय असम में, यानी जो चाय है वो असम में सबसे ज़्यादा होती है, मूंगफली बिहार में, नारियल केरल में, गन्ना उत्तर प्रदेश में। अब देखो हमें हमें है ना यहाँ पर एक चूज़ करना जो रॉन्ग होगा, बाकी तीन राइट होंगे, यानी इस क्वेश्चन से आपके चार क्वेश्चन निकलेंगे एक ही क्वेश्चन से। चाय असम में बिल्कुल राइट, भारत में असम राज्य ही सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादक रहा है बरसों से। मूंगफली बिहार बिल्कुल रॉन्ग, मूंगफली में सबसे ज़्यादा उत्पादक गुजरात में है मूंगफली का, बिहार में नहीं है। नारियल केरल, केरल में होता है सबसे ज़्यादा, और गन्ना यूपी के द्वारा पैदा किया जाता है सबसे ज़्यादा। तो मूंगफली बिहार, ये जोड़ा आपका गलत है, तो option B is right. Next question आता है, ग्रेट बैरियर रीफ निम्न में से किसमें स्थित है? ग्रेट बैरियर रीफ जो कि एक क्या है, प्रवाल भित्ति है, एक कोरल रीफ है, तो वो किसमें स्थित है? कोरल समुद्र में, सोलोमन समुद्र में, बिस्मार्क समुद्र में, आराफुरा समुद्र में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर रहेगा कोरल समुद्र में। कौन से समुद्र में रहेगा? कोरल समुद्र में। जो आपका ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट है, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट के उत्तर पूर्व की ओर यानी नॉर्थ ईस्ट की ओर आपकी एक 2000 कुछ 2000 प्लस कुछ आपकी एक बहुत बड़ी प्रवाल भित्ति है, एक्चुअली संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है, जिसे कहते हैं ग्रेट बैरियर रीफ। ये क्वींसलैंड के तट पर है, ठीक है। किस तट पर है? क्वींसलैंड। ये आपका किसमें पूछा गया था? ये आपका पूछा गया था जब लास्ट बार आपका केवीएस का एग्जाम हुआ था तो टीजीटी में आया था कि ग्रेट बैरियर रीफ किस तट पर स्थित है? क्वींसलैंड के तट पर स्थित है, और ये क्वींसलैंड आपका कहाँ पड़ता है? ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, केरल की नीरव घाटी में स्थित वन किस प्रकार के वन का ही एक एग्जाम्पल है? पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, अल्पाइन शंकुधारी वन या मैंग्रोव वन। देखो आपसे अगर पूछे ना घाटी, नीरव घाटी, अब घाटी की बात करें तो वैसे तो दोनों ही प्रकार के हैं नीरव घाटी में, पर्णपाती भी और मैंग्रोव वन भी, बट सबसे ज़्यादा मात्रा में मैंग्रोव वन है वहाँ पे, तो राइट आंसर रहेगा मैंग्रोव वन। वैसे भी नदियों की जो घाटियाँ होती हैं या आपके जो डेल्टाई प्रदेशों में हो, आपके मैंग्रोव वन ही पाए जाते हैं। ये कुछ इस तरीके के होते हैं। इनके अलग अलग नाम भी होते हैं मैग्रो वन के, इन्हें अनूप वन भी कहते हैं, वेलांचली वन भी कहते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट नेम होते हैं इनके, ठीक है। तो केरल की नीरव घाटी में आपके पर्णपाती भी है और मैग्रो भी है। अगर ऑप्शन में पर्णपाती मिले तो आप पर्णपाती टिक करना, अगर मैग्रो मिले तो मैग्रो, अगर दोनों है तो आप मैग्रो टिक करना। नेक्स्ट आता है समुद्र समीर बनती है दिन के समय, रात के समय, दोनों समय या मौसमी। सिंपल सी बात है, जो समुद्र समीर हमारी बनती है वो कभी भी बन सकती है, तो दोनों ही समय, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो दिन के समय ही बनेगी या रात के समय ही बनेगी। सिंपल सी बात है, समुद्र समीर कब बनती हैं? जब आपकी जो हवाएँ हैं वो समुद्र से चलकर, यानी समुद्र से स्थल की ओर हवाएँ चलती हैं, तब आपकी बनती है समुद्र समीर, ठीक है, समुद्र से स्थल एरिया की ओर यानी लैंड एरिया की ओर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, पृथ्वी कितनी पुरानी है, इसका निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? हमारी अर्थ की एज का पता आप किस प्रकार लगाओगे? ऑप्शन देखते हैं, भूवैज्ञानिक समय ज्ञान, रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण, गुरुत्वाकर्षण पद्धति या जीवाश्म पद्धति, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो भूवैज्ञानिक समयमान ये नहीं रहेगा, गुरुत्वाकर्षण से कैसे पता लगाओगे, जीवाश्म पद्धति से भी नहीं। जो रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण यानी रेडियो डेटिंग भी जिसे कहते हैं, इसी के द्वारा हम चट्टानों की एज का और हमारी पृथ्वी की एज, क्योंकि हमारी पृथ्वी किस कैसी है वो भी तो कहीं से कठोर है, कहीं चट्टानी है, और उन्हीं चट्टानों की, की एज का पता लगाकर हम अर्थ की जो नेचुरल एज है, जो एक्चुअल एज है, उसका पता लगा सकते हैं। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना पार्ट रेगिस्तान है? दसवां, पांचवां, एक तिहाई, छठा। तो राइट आंसर रहेगा पांचवां। अगर पृथ्वी के स्थलीय भाग की बात करें तो रेगिस्तान में देखो सहारा मरुस्थल, जो कि हमारी पृथ्वी का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, और अंटार्कटिका, अंटार्कटिका मरुस्थल वो हमारी पृथ्वी का सबसे बड़ा कोल्ड डेजर्ट है, और वैसे भी सबसे बड़ा अंटार्कट, अंटार्कटिका ही डेजर्ट है, ठीक है, अंटार्कटिका ही डेजर्ट है हमारी अर्थ का सबसे बड़ा डेजर्ट अंटार्कटिका। गर्म डेजर्ट की बात करें तो वो रहेगा आपका सहारा। तो पांचवा ऑप्शन बी इज राइट, तो पांचवा भाग हमारी अर्थ का रेगिस्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसार में सबसे व्यस्त और सबसे महत्वपूर्ण समुद्र मार्ग है। सबसे व्यस्त यानी सबसे बिजी आपको समुद्री मार्ग ढूंढना है। उत्तरी प्रशांत समुद्री मार्ग, उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, दक्षिणी अटलांटिक और हिंद महासागर। सिंपल सी बात है, यहाँ जहाँ पर आपकी सबसे ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री होंगी वहीं पर आपका ट्रेड वगैरह ज़्यादा होता होगा, और जहाँ पर ट्रेड ज़्यादा होगा वही आपका समुद्री मार्ग सबसे बिजी होगा। तो राइट आंसर रहेगा उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग के दोनों किनारों की अगर हम बात करें तो उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग में वेस्ट और पश्चिम की ओर पड़ता है अमेरिका, यूएसए, कनाडा, ठीक है, और पूर्व की ओर पड़ता है यूरोप, और नीचे आपका अफ्रीका वगैरह आ जाता है तो यूरोप। तो यूरोप और अमेरिका के बीच बहुत ज़्यादा ट्रेड होता है, और इसके साथ साथ इंडिया भी भूमध्य सागर के रास्ते यहीं पर इस मार्ग का थोड़ा बहुत यूज़ करता है। तो सबसे बिजी अगर रूट की बात की जाए तो वो होगा आपका उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, सबसे बिजी है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, परमाणु ऊर्जा एक खनिज आधारित ऊर्जा स्रोत है, यह निकाली जाती है। परमाणु ऊर्जा किससे प्राप्त की जाती है? यूरेनियम से, थोरियम से, प्लूटोनियम से या उपरोक्त सभी से? तो राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी से। यूरेनियम से भी होता है और थोरियम से भी होता है, प्लूटोनियम से भी। अब देखो, भारत में यूरेनियम के जो भंडार है वो थोड़े लिमिट मात्रा में है, भारत के पास इतना यूरेनियम नहीं है। बट अगर हम बात करें, भारत में थोरियम के भरपूर भंडार है। केरल की, केरल राज्य में जो मोनोजाइट रेत है, केरल राज्य में, केरल राज्य की जो मोनोजाइट रेत है उसमें भरपूर मात्रा में उस रेत से थोरियम प्राप्त किया जाता है, जो कि हमारे लिए एक अच्छा परमाणु ऊर्जा का स्रोत है। ठीक है, तो हम सबसे ज़्यादा किसे यूज़ करते हैं? थोरियम को। तो याद रखना इन तीनों को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चुकंदर और ईख से रस निकाल लेने के बाद जो अवशेष बच जाता है उसे हम क्या कहते हैं? चुकंदर और ईख, आपने देखा होगा जब शुगर मिल में ईख से रस निकाल लेने के बाद जो वो बच जाता है तो उसे लोग क्या कहते हैं? खोई कहते हैं। शीरा तो आप लिक्विड फॉर्म में होता है शीरा, तो वो नहीं होगा, समझ गए? तो जैव मात्रा भी नहीं होगा, जैव मात्रा नहीं होगा, वह भी नहीं है, शीरा भी नहीं है, राइट आंसर रहेगा खोई। ये बिल्कुल ये लगा लो आप, बाद में ना कुछ लोग तो इसको जलाने के काम में भी लेते हैं ईख से, तो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और बार बार रिपीट होता है, रेखांश की प्रत्येक डिग्री के लिए किसी जगह के स्थानीय समय में ग्रीनविच समय से कितना अंतर होता है? दो मिनट, चार मिनट, छः मिनट, आठ मिनट। तो राइट आंसर रहेगा चार मिनट। रेखांश की प्रत्येक डिग्री के लिए चार मिनट। अब ये ये पूरा मैंने निकाला हुआ है कि एक देशांतर रेखा को पार करने में कितना समय लगता है। तो जैसे जैसे आप ग्रीनविच समय से पूर्व की ओर जाते हो तो चार मिनट का अंतर बढ़ता चला जाता है, और ये चार मिनट बढ़ते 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 मतलब ग्रीनविच समय रेखा कहाँ पर है? ये आपके लंदन के ग्रीनविच शहर के पास, और हमारे इंडिया जहाँ पर साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा, यहाँ तक आते आते ये चार मिनट बढ़ते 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 साढ़े पाँच घंटे प्लस में हो जाते हैं पूर्व की ओर। पूर्व की ओर जाओगे चार मिनट प्लस में, और ईस्ट की ओर जाओगे तो माइनस में जाता है टाइम। तो इसके ऊपर मेरे चैनल पर पूरी एक वीडियो है, Geography playlist सीरीज़ में आपको मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उसको देख सकते हो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी की सतह के ठीक भूमध्य रेखा के ऊपर लगभग 16 किलोमीटर की ऊंचाई तक और ध्रुवे के ऊपर, ध्रुवों के ऊपर 8 किलोमीटर तक जो वायुमंडल जोन होता है उसे आप क्या कहते हो? तो सिंपल सी बात है, हमारी पृथ्वी की सतह के भूमध्य रेखा के ऊपर 16 किलोमीटर, ध्रुवों के ऊपर 8 किलोमीटर। तो ऐसी कौन सी लेयर है जो आपकी भूमध्य रेखा और ध्रुवों पर जिसकी हाइट अलग अलग है, तो वो हमारी क्षोभ मंडल है। मैंने आपको अभी अभी बताया था इसी वीडियो में। तो इसका राइट आंसर रहेगा क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल आपकी भूमध्य रेखा के ऊपर तो 16 किलोमीटर और ध्रुवों के ऊपर इसकी हाइट की बात करें, ऊंचाई की बात करें तो केवल 8 किलोमीटर है।
समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सी नदी ज्वार नद मुख बनाती है? गंगा, ताप्ती, गोदावरी और महानदी। अगर इंडिया में बात करें ना तो इंडिया में दो ही फेमस रिवर हैं, एक आपकी नर्मदा और दूसरी ताप्ती। अब नर्मदा तो ऑप्शन में है नहीं, बट ताप्ती है तो राइट आंसर रहेगा ताप्ती। अब ज्वार नद मुख यानी एस्चुरी, क्या होता है एस्चुरी? एस्चुरी एक्चुअली जब रिवर्स समुद्र में मिलती हैं, अरब सागर में गिरती है ताप्ती रिवर, खंबात की खाड़ी अरब सागर, तो जब ये ताप्ती नदी मिलती है ना, खंबात की खाड़ी में गिरती है, तो ये किसी प्रकार का कोई डेल्टा नहीं बनाती। और जब रिवर्स कोई डेल्टा ना बनाकर सीधे तौर पर ही समुद्र में ऐसे ही मिल जाए तो उसे कहते हैं ज्वार नद मुख यानी एस्चुरी। तो भारत की दो ही फेमस रिवर है, नर्मदा और ताप्ती, जो कि एस्चुरी बनाती हैं, ज्वार नद मुख बनाती हैं और डेल्टा नहीं बनाती। तो इसको आप याद रखना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर रिवर से थोड़ी और जानकारी दे दूँ। गोदावरी की बात करें तो इसे दक्षिण की गंगा कहते हैं, वृद्ध गंगा कहते हैं। दक्षिण भारत की सबसे लंबी रिवर है गोदावरी, एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। ताप्ती की बात करें 725 किलोमीटर इसकी लंबाई है, मुल्ताई के निकट निकलती है ताप्ती, मुल्ताई। गंगा की बात करें तो 2525 यानी 2525 किलोमीटर इसकी हाइट है गंगा की। और उसके अलावा गंगा गंगोत्री हिमनद से 6600 मीटर की ऊंचाई से निकलती हैं और देवप्रयाग के जगह के नाम पर ही, देवप्रयाग नामक स्थान पर ही गंगा का नाम पड़ता है जहाँ पर, ठीक है। और उसके आगे फिर ये उत्तराखंड, यूपी और बिहार और फिर आपका वेस्ट बंगाल, इन सब में बहती हुई आगे ब्रह्मपुत्र नदी के साथ विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा डेल्टा? सुंदरबन डेल्टा बनाती है। महानदी की बात करें तो महानदी आपकी उड़ीसा राज्य में बहती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, केरल किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? नारियल, काली मिर्च, रबड़, चावल। तो भाई जो केरल की बात करें तो केरल, केरल नारियल के लिए भी फेमस है, काली मिर्च, मिर्च मसालों में तो नंबर वन है केरल, कोई भी मसाला हो नंबर वन है केरल, रबड़ में भी। बट चावल में बात करें तो चावल में केरल नहीं है, चावल में आपका यूपी और पश्चिम बंगाल आता है, ठीक है। तो हमें देखना वन टू थ्री ऑप्शन किस में है, तो ऑप्शन डी इज़ राइट. नारियल में, काली मिर्च में और रबड़ में, इन सब में केरल फेमस है, बट चावल में नहीं है। तो देखो अब यहाँ पर है ना, आप ऐसे क्वेश्चन को हटा भी सकते हो। नंबर फोर, आपको पता है कि केरल में चावल ज़्यादा नहीं उगाया जाता, तो इन तीनों ऑप्शन में फोर है, तो आप इनको गलत कर दो, सीधा आपका option D is right. Next question आता है, हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा, निम्न में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है? शिपकिला, जोजिला, नाथुला और जलेपला, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश की बात करें तो number option A is right, Himachal Pradesh में, हिमाचल प्रदेश में शिपकिला दर्रा आता है। नाथुला और जलेपला ये दोनों आपके सिक्किम राज्य में पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका पड़ता है शिपकिला हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सुंडा ट्रेंच कहाँ है? ये मैंने रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी करवा रखा है। सुंडा ट्रेंच हिंद महासागर में पड़ती हैं, ये हिंद महासागर की सबसे गहरी, सबसे डेप्थ ट्रेंच है। प्रशांत महासागर की सबसे गहरी ट्रेंच की बात करें तो वो होगी आपकी मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना मेरियाना ट्रेंच ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर इसकी गहराई है, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर। अंध महासागर की बात करें तो प्यू प्यूरोट्रिको प्यूरोट्रिको जो इसकी सबसे गहरी ट्रेंच है अंध महासागर की, जिसे इंग्लिश में अटलांटिक ओशन भी कहते हैं। मैक्सिको की खाड़ी ये एक बे है, ये कोई आपका सागर महासागर नहीं है जो मैक्सिको के पास है, मैक्सिको की खाड़ी। तो ये तीनों ओशियंस के आपको एक्चुअली पता होनी चाहिए कौन कौन सी ट्रेंच सबसे ज़्यादा गहरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पहाड़ों पर उगाई जाने वाली मुख्य फसल कौन सी है? मीठी मकई, मीठा ज्वार, मटर, शकरकंदी। तो जो पहाड़ों पर उगाया जाता है वो उगाई जाती है शकरकंदी, जो आप खाते भी हो सर्दियों में काफ़ी आती भी है शकरकंदी, ठीक है, जो आपके कंदमूल के रूप में उगता है, जड़ों में उगती है शकरकंदी, तो वही है पहाड़ों पर उगाई जाने वाली प्रमुख फसल, ठीक है। तो यहाँ पर या ये आज आज की वीडियो का लास्ट लास्ट क्वेश्चन था। आई थिंक आपको सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए हैं। कोई इशू हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, और अगर आपको मेरे क्वेश्चंस अच्छे लगे तो मेरी वीडियोस को लाइक करना और शेयर करना मैक्सिमम, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट मेरे चैनल के साथ जुड़ सकें। और इसके साथ साथ अगर मैं ऐसे ही वीडियो बनाती रहूं तो मेरे चैनल को मैक्सिमम सब्सक्राइब करो, और नोटिफिकेशन आएगा तभी जब आप मुझे बेल आइकन भी प्रेस करोगी, ठीक है। और एक बात और, कैसी लग रही है आप सभी को वीडियो? अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो मेरा मनोबल प्लीज़ प्लीज़ बढ़ाएं, मैक्सिमम मेरे चैनल के साथ जुड़िए। Okay, have a have a nice day. Okay, bye bye.